दोस्तों, कांग्रेस की हार के बाद पंजाब के कैबिनेट मंत्री NAVJOT SINGH SIDHU एक बार फिर से बगावती तेवर में हैं। मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह से विवाद के बाद अब सिद्धू ने कांग्रेस की बैठकों से भी दूरी बना ली है। यही हाल उनका भाजपा छोड़ने से पहले भी था। वह चंडीगढ़ में होने के बावजूद अपने आवास से महज थोड़ी सी दूरी पर बुलाई गई कांग्रेस की बैठक में भी नहीं गए। BJP छोड़ने से पहले भी उन्होंने इसी तरह का बिहेव किया था। हमारे सूत्रों का कहना है कि कहीं वो अपने लिए नई पार्टी या नया ठिकाना तो नहीं तलाश रहे हैं। हालाँकि उन्होंने पत्रकारों से बातचीत में खुद पर लगे आरोपों की सफ़ाई दी। साथ ही इशारों ही इशारों में कैप्टन अमरिंदर सिंह पर भी निशाना साधा। दरअसल कांग्रेस ने विधायक दल और सभी सांसदों की बैठक बुलाई थी। पंजाब भवन में बुलाई गई ये बैठक सिद्धू के घर से महज थोड़ी सी दूरी पर थी, लेकिन सिद्धू इस बैठक में बिल्कुल नहीं गए। हालाँकि इस बैठक में मौजूद विधायकों ने शहरों में विकास न होने के लिए सिद्धू को दोषी भी ठहराया। हालाँकि उन्होंने सिद्धू का नाम नहीं लिया, लेकिन उन पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि शहरों में विकास न होने की वजह से पार्टी शहरों में हारी है। लुधियाना के Surinder Dawar ने कहा कि शहरों के विकास के लिए मंजूर किए गए फंड जारी नहीं किए, यह सिर्फ़ कागजों में है। गौरतलब है कि सिद्धू ही शहरी विकास के मंत्री हैं। साथ ही विधायकों ने कहा कि मंत्री भी उनके नहीं सुनते हैं। हालाँकि इस आरोप प्रत्यारोप के बीच सिद्धू भी शेरों के ज़रिए ही जवाब भी दे रहे हैं। सिद्धू ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शायराना अंदाज में लिखा, हमें मुलजिम ना यूँ समझना बड़ा अफसोस होता है। माँ बदौलत के अदब से हम यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। पलट देते हैं मौजे तूफ़ान अपनी ज़रूरत से। हमने आंधियों में भी chirag अक्षर जलाए हैं। लेकिन उनके शायराना अंदाज के बाद ट्विटर पर उनको लोगों ने आड़े हाथों लिया। अरविंद सोनी नाम के एक व्यक्ति ने लिखा कि तुम्हारा chirag तो बुझ गया सिद्धू मियाँ। वहीं एक डॉक्टर ने लिखा, भाई साहब, एक Shayari उनके लिए भी जो जुबान देकर पलट जाते हैं। वहीं संगीता राजपूत ने कमेंट किया, यहाँ बैठे बैठे Shayari ही ठोकते रहोगे, उधर पाकिस्तान में 400 साल पुराना गुरुद्वारा तोड़ दिया गया। तो इस तरह के माहौल में अब देखना होगा कि दोस्तों सिद्धू का अगला कदम क्या होता है।
दोस्तों, Special Khabar देश दुनिया की ताज़ा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट को सबसे पहले आप तक पहुंचाता है। इसलिए अपडेट न्यूज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।